हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप? आज की क्लास है हमारा उस स्टूडेंट के लिए जो कि सबसे ज्यादा परेशान है, सबसे ज्यादा परेशान। सर कौन परेशान है ये बता दो, कौन से स्टूडेंट परेशान है ये बता दो। अपसेट स्टूडेंट, बहुत सारे मेरे पास मैसेजेस, बहुत सारे मेरे पास कॉल, बहुत सारे बच्चों के क्वेरीज आते हैं। हमारा बेसिकली देखा जाए तो बेसिकली हमारा दो एक सी बी सी एस है, C B C S choice based credit system हमारा एक था सिस्टम जो कि ओल्ड। इसके बाद आ गया न्यू एजुकेशन पॉलिसी बोल लो, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी बोल लो, एनईपी। सर ये बच्चे को तो भी चल ही रहा है, मैं इसकी बात नहीं करूंगा। सबसे ज्यादा दुखी हैं जो हैं बच्चे वो हैं सीबीसीएस वाले, क्योंकि इनको कुछ भी नहीं मिल रहा, ना बुक्स मिल रही हैं ना टेन इयर्स मिल रहे हैं, तो बड़ा परेशान है। तो अगर मैं बात करूं तो सेमेस्टर अभी दो का पेपर चल रहा है सर, सर सेमेस्टर दो ईआर वालों का ना, इसके बाद सर सेमेस्टर फोर का पेपर चल रहा है, और सर सेमेस्टर सिक्स का तो सब कुछ मिल रहा है। इन बच्चों को सेमेस्टर दो का कुछ भी नहीं मिल रहा, इन बच्चों को सेमेस्टर चार का कुछ नहीं मिल रहा, सिक्स का देखो सब चीजें मिलेगी, सिक्स में तो कोई बच्चा है ही नहीं। तो दुखी कहाँ है बच्चा सर? इन दोनों जगह पे दुखी है। स्टडी मटेरियल मिल ही नहीं रहा बच्चों को। तो जिन बच्चों को स्टडी मटेरियल नहीं मिल रहा, मैं कॉन्टैक्ट नंबर लिख देता हूं, उनको टेन ईयर तो एटलीस्ट अवेलेबल हो जाएगा, और मैं लिख देता हूं उनको टेन ईयर तो मिल ही जाएगा सर। कहाँ गए गिरीश जी? गिरीश जी ये रहा फोन नंबर, आप ध्यान से आ, लिख लीजिए, seven zero seven zero triple one four seven six three zero, ये उनका कॉन्टैक्ट नंबर है। इनसे कांटेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि ना तो वेबसाइट पे अवेलेबल होगी ये वाली टू की और चार की, सीबीसीएस की बात कर रहा हूँ, ना ही आपको नियर बाय शॉप पे मिलेगा। तो उनसे कांटेक्ट करके जिस सब्जेक्ट में ईआर है उसकी टेन ईयर आप ले लेंगे तो बेटर रहेगा। आज की बात करते हैं सर, आज किसके बारे में बताओगे? आज आपका सबसे बड़ा दुख का पेपर, सबसे बड़ा दुख का पेपर, और आपके मन में एक ही बात चल रहा है, बस ये पेपर पास हो रहा हूं फिर तो मैं दुनिया जीत लूंगा, ये पेपर पास करते ही फिर तो कोई भी पेपर मेरे लिए चुटकियों का खेल है। बिल्कुल सही बात है। स्टार्टिंग से आप सभी को बताया गया था कि भैया ये पेपर टफ है और बहुत बच्चों का यहाँ पे ईआर है। ईआर मतलब एसेंशियल रिपीटेड करेंगे बच्चे, यानी सर उनका बैक लगा हुआ है बहुत सारे बच्चों का। सर इसके अंदर अगर मैं बात करूं तो पांच यूनिट है, that is unit one. मैं यूनिट वाइज इसलिए कर देता हूं क्योंकि बहुत सारे बच्चे ना फुल्ली मेरे चैनल के ऊपर डिपेंडेंट रहते हैं, बहुत सारे बच्चे जो हैं वो पूरे du के बुक के ऊपर डिपेंडेंट होते हैं, तो उसी के अकॉर्डिंग मैं ये सारी के सारी बताने वाला हूँ। यूनिट थ्री भाई कैसे, unit three and unit four and last one is unit five. Sir इसके अंदर जितने पांच यूनिट है इसको किस तरीके से कंप्लीट करने हैं और कैसे कैसे पढ़ना है, उन सारी बातों की हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में। यूनिट वन के अंदर आपका सबसे पहले share capital है, नंबर दो आपका बायबैक है, मैं शॉर्ट फॉर्म में लिखता जा रहा हूं थोड़ा जल्दी। नंबर थ्री आपका ईसॉप है, नंबर चार आपका ईसॉप के बाद देखा जाए तो डिबेंचर है, issue of debenture and redemption of debenture both है। नंबर पांच आपका यहाँ पे अंडरराइटर है। ये कुछ मोटे मोटे चैप्टर यूनिट वन में है। तो सर क्या यूनिट वन हमें पूरा का पूरा करना पड़ेगा? क्वेश्चन ये होता है कि सर how to start, हम स्टार्ट कैसे करें? तो देखो स्टार्ट करने का और कम समय भी बचा है और स्मार्ट प्रैक्टिस करना है आपको। तो सबसे पहले तो आपको share capital करना होगा, ठीक है। share capital के बाद कुछ चैप्टर को आप थोड़ा सा पॉज दोगे, share capital बेसिक्स है, उसके बाद share capital के बाद जो सीक्वेंस दे रखा है share capital आपको कर लेना है और फिर बायबैक करना है आपको, ठीक है। जो चैप्टर करना है, जो स्किप करके बाद में करना है, ये दो चैप्टर इसी यूनिट में से कर लेना। बोनस शेयर भी है, काफी चैप्टर है वैसे तो बोनस, फिर ये करना है बोनस, और इसके बाद राइट इशू तो मान के चलो चैप्टर ना के बराबर है। तो ये तीन चैप्टर पहले इस वाले यूनिट में से कर लेने आपको। कौन से सर? इक्विटी शेयर इशू, इसके बाद आपका कौन सा सर, इसके बाद बोनस, इसके बाद बायबैक। ये चैप्टर्स आपको पहले कर लेना है। इसके साथ के साथ एक चैप्टर और भी है जो मुझे याद आ रहा है, that is preference share capital वाला रिडम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर भी कर लेना है। पहले इनको खत्म करिए, इसमें से डिबेंचर छोड़ दीजिए अभी फिलहाल, बाद में करेंगे। इसके बाद इसमें से इसॉप छोड़ सकते हैं, इसमें से आप अंडरराइटर को भी स्किप कर सकते हैं, और जो ऑनर्स वाले बच्चे हैं उनके लिए इसमें लिक्विडेशन भी होगा, ठीक है ना, उनको भी स्किप करते हैं। यूनिट टू के अंदर फाइनल अकाउंट है सर, ये फाइनल अकाउंट पूरा करें आप, इसमें कोई रियायत नहीं है, फाइनल अकाउंट पूरा करें। यूनिट थ्री आपका कैश फ्लो है, रेशो नहीं है आपके अंदर, रेशो नहीं है, कैश फ्लो है। तो आपका इसके जैसे ही जस्ट खत्म होने के बाद मैं आप सभी को सजेस्ट करूंगा आप फाइनल अकाउंट करिए। ये आसान है लेकिन लेंदी है, मैं दोबारा कह रहा हूं ये आसान है मगर लेंदी है। तो यूनिट टू तेरा आपका फाइनल अकाउंट करना है, इसके बाद फिर आप कैश फ्लो कर सकते हैं और इनके बाद आप कैश फ्लो को भी स्टार्ट कर सकते हैं, फाइनल बीच में कर लें, ठीक है। यूनिट फोर के अंदर आपके दो ही चैप्टर हैं, एक इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन और एक एमलगमेशन। और यूनिट फाइव में सिर्फ एक चैप्टर है, that is holding. Holding chapter YouTube पे नहीं डला हुआ, बाकी सारे चैप्टर हम रेगुलर बेसिस पे डाल रहे हैं। वहां पे बच्चे परेशान हो रहे हैं, सर ये एनईपी का है, हम पढ़े या नहीं पढ़े। चैप्टर सेम है तो एनईपी और सीबीसीएस का कोई मतलब नहीं बनता। चैप्टर सेम है, कॉन्सेप्ट सेम रहेंगे, क्वेश्चंस भी आपके इवन सेम रहेंगे। जो चैप्टर अलग है वो आपको अलग से करना पड़ेगा। जैसे कौन-कौन सा चैप्टर सर, लिक्विडेशन, जैसे होल्डिंग, ये दो ऐसे चैप्टर्स हैं जो कि आपको एनईपी वाले सिलेबस के अंदर नहीं मिलेगा। कुछ एनईपी वालों के सिलेबस में एक्स्ट्रा है, जैसे अंडरराइटर ऑफ गुडविल और बहुत सारे chapter, sorry valuation of goodwill, valuation of shares, या फिर आपका, आपका जैसे कि सीएसआर का पॉइंट है वो उसके अंदर है। तो ये चैप्टर है, कैसे पढ़ना है फिर देखिए। सबसे पहले हम share capital करेंगे, फिर इस, अ, बायबैक कर लेंगे, बोनस कर लेंगे, रिडम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर कर लेंगे। जैसे जैसे हमें इसमें अच्छा लगेगा वो हम करते जाएंगे। वैसे इक्विटी शेयर के बाद पहले होना चाहिए बोनस, फिर होना चाहिए आपका रिडम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर, फिर होना चाहिए आपका बायबैक। लास्ट में बायबैक होता है तो बायबैक लास्ट में होना चाहिए। फाइनल अकाउंट को करेंगे, अच्छे से लिख लिख के करना है, वीडियो देखने से कुछ भी नहीं होगा। आप जानते हो कि आपका पूरा साल डिपेंड करता है। आपने बहुत सारे यहाँ पे अपने डिजायर करे होंगे कि सर हमें आगे चल के या तो एमबीए का प्रिपरेशन करना है, या सीए में जाना है डायरेक्ट एंट्री में, या फिर हमें यूपीएससी की तैयारी करनी है, सीजीएल की तैयारी करनी है, या और भी बहुत सारे फील्ड्स होंगे, आपको आउट ऑफ इंडिया सेटल होना है जाके, तो वो सारे के सारे टोटली डिपेंड इस पे करता है। एक पेपर में मतलब पूरा साल खराब हो जाना है आपका, तो ध्यान से पढ़िएगा। ये आपका corporate account है सर, और corporate account इतना आसान नहीं है। मेरे से बहुत अच्छे तरीके से आप जानते हो, आपने एग्जाम दिए हैं, मुझे तो एग्जाम दिए हुए करीब हो गए पंद्रह से अठारह साल, लेकिन आपने एग्जाम दिए हैं तो आप अच्छे से जानते हो कि हाँ सर इसमें तो दम था इसमें, ठीक है ना। तो होपफुली आप मेरी बातों को समझ पा रहे होगे और मेरी बातों को आप समझ भी रहे होगे और सुन भी रहे होगे। तो आपका जो है अभी सिर्फ पचास दिन भी नहीं बचे यार, अब तो चालीस दिन ही बचे। तो चालीस दिन में आपको प्रिपेयर करना है, किस चैप्टर को कितने टाइम में खत्म करना है। मैं कहूंगा corporate account को डेली कम से कम टू आवर्स दीजिए। पढ़ने का क्या तरीका है, अगर आपने कुछ भी स्टार्ट नहीं किया, वीडियोस को देखिए, वीडियोस के सारे के सारे क्वेश्चंस को नोट करिए, और जो क्वेश्चंस आपको मैं करवाता हूं एक बार तो नोट भी करना है, उसको फिर बिना देखे एक बार ट्राई जरूर करना है, ठीक है ना। जो थ्योरी वाला पार्ट होगा वो मैं बताता जाऊंगा बीच बीच में, ठीक है। तो होपफुली आपको पता चलेगा। और मैंने कॉन्टैक्ट नंबर भी दे दिया। बुक्स आपका जे आर मोंगा आप प्रेफर कर सकते हैं, और प्लस में आप टेन ईयर ले सकते हैं।
ये टेन ईयर लेना लेना जरूरी है। हाँ, जी आर मोंगा और टेन ईयर के अंदर से पूरा का पूरा पेपर आ जाएगा ऐसा श्योर नहीं रहता। हाँ, बहुत कुछ अच्छा पेपर आ जाएगा, अच्छे मार्क्स आ जाएंगे, ये श्योर रहता है आप, ठीक है ना। तो ये मेरा बताना था। तो बहुत बच्चे परेशान हो रहे थे सर हमारे में ये है ये नहीं है, आपके यही सिलेबस है और इतने ही आपके चैप्टर हैं। होपफुली आपको समझ में आया होगा। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए जो बच्चे नहीं पढ़ रहे। लास्ट में मैं बोलना चाहूंगा, यूट्यूब पे कुछ बच्चे कंफ्यूज हैं कि एक पचास घंटे की वीडियो है वो देख रहे हैं और बहुत सारे ऐसे वीडियोस हैं उसको देख रहे हैं, सोच रहे हैं उससे कर लेंगे, टाइमिंग भी मिल गया, सब कुछ मिल गया। तो मैं आप सभी स्टूडेंट को कहना चाहूँगा जो यूट्यूब पे देख रहा है, यूट्यूब पे लेटेस्ट वीडियो देखिएगा। अगर आप यूट्यूब पे कंफ्यूज हो रहे हैं तो हमारा लाइव वाला कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हो। कोर्स कितने का है सर? आपको इस वीडियो की स्क्रीनशॉट लेके जाइएगा, आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिलेगा। अभी फिलहाल पाँच सौ का कोर्स है। अगर आप ये स्क्रीनशॉट लेके जाते हैं, सिर्फ सीबीसीएस वालों को बोल रहा हूं मैं आपको, क्योंकि लास्ट टाइम है, और आपको वो डिस्काउंट मिल जाएगा जो आपने सोचा नहीं होगा। आपके डिस्क्रिप्शन में गिवन है नंबर, उनसे कांटेक्ट करिएगा, आपको बहुत बेहतर डिस्काउंट मिल जाएगा। क्योंकि मैं समझ सकता हूँ आपका बैक है, बैक में पढ़ने का भी मन नहीं करता, बैक में बहुत सारी दिक्कतें हैं, तो जो सिस्टमेटिक पढ़ना चाहते हैं तो वो कर सकते हैं। पाँच सौ रुपये का कोर्स है, लेकिन मैं आपको पाँच सौ से बहुत सस्ते में देने वाला हूँ। आप कांटेक्ट कर सकते हैं, वहां पे मिल जाएगा। लाइव क्लासेस भी और सारे रिकॉर्डेड भी है और सब चीज़ वहां फॉर्मेट है, आपने तो पढ़ा जरूर होगा। थैंक यू सो मच, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में।